चलिए भाई <clears throat> चलिए सभी साथियों का वेलकम है, एक बार कनेक्ट हो जाइए। और ये जो सेशन है आपका स्पेशली प्रैक्टिस बेस्ड सेशन है, जो syno का सेशन हम लोग जहाँ पर हम लोग वोकैब सीख रहे हैं। और एक तो आपका ट्रिकी बेस्ड वोकैब है जो कि कल आपको सेशन मिला था, ये प्रैक्टिस बेस्ड है और यहाँ पर ट्वेंटी क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे और बाद में आप चेक करिएगा उन ट्वेंटी क्वेश्चंस में आपका स्कोर क्या रह रहा है, ठीक है। तो टोटल जो क्वेश्चन है वो ट्वेंटी हैं। एक क्वेश्चन में एक्चुअली एक क्वेश्चन और चार ऑप्शन मतलब पाँच टोटल वर्ड सीखेंगे, मतलब नियर अबाउट हंड्रेड वर्ड्स आज के सेशन में सीखने वाले हैं। आइए, शिवालस ये ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ रखा है। शिवालस शिवा से बना हुआ है। लॉर्ड शिव कैसे हैं? वीर हैं। शिवालस का मतलब होता है वीर, बहादुर, है ना, ये आप जानते हो। तो किससे याद करोगे? लॉर्ड शिव से आपने याद किया था। क्रूड, क्रूड का मतलब होता है जो कैसा है, जो आई I mean mean, जिसको रिफाइन नहीं किया गया है, जो रॉ फॉर्म में है, रॉ फॉर्म में है, उसको बोलते हो आप क्रूड, है ना। गैलेंट मतलब वीर होता है, गैलेंट का मतलब होता है वीर, bold, courageous, gal gallant, daring, daring word use करते हो, डेयर डेविल्स यूज करते हो, है ना। आ, आप कहते हो डॉन्टलेस यूज करते हो, निडर है, निर्भीक है। इंट्रैपिड यूज करते हो, इंट्रैपिड का मतलब भी निडर या निर्भीक होता है, है ना। और हैंडसम जानते हो। और टिंकरिंग मतलब होता है जो छेड़छाड़ करता है, खासतौर से जिसको नॉलेज नहीं है लेकिन फिर भी किसी चीज़ की मरम्मत करने की कोशिश कर रहा है, तो उसको बोलते हो टिंकरिंग। तो शिवालस मतलब वीर होता है और यहाँ पर करेक्ट आंसर गैलेंट हो जाएगा। गैलेंट का मतलब वीर। पहला क्लियर हो गया। सेकंड कोविनेंट, कोविनेंट का मतलब समझौता होता है, है ना। और इसका मतलब क्या हो जाएगा? कॉन्ट्रैक्ट एक तरीके से। से केस, केस मतलब जानते हो, कूपन जानते हो, सेटलमेंट मतलब बंदोबस्त होता है, you know very well. तो कॉविनेंट का मतलब होता है एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट, है ना, समझौता, दो लोगों के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट है उसी को कोविनेंट बोलते हैं। डेंटली, अगला जो वर्ड है वो है आपका डेंटली। डेंटली के बारे में care free, feminine and happy, delicacy या फिर स्मॉल एंड ग्रेसफुल, जिसमें एक भी डेंट नहीं है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर चीज़ है, उसको बोलते हो डेंटली। इसका मतलब स्मॉल एंड ग्रेसफुल। जैसे आपने एक वर्ड एलिजेंट पढ़ा था कल के सेशन में, अगर याद आ रहा हो, एलिजेंट, एलिफेंट कैसे वॉक करता है एलिजेंट तरीके से, तो वही कह रहा है स्मॉल एंड ग्रेसफुल, उसी को डेंटली वर्ड यूज करते हो। और डेंटली को सिंपली याद कर सकते हो जिसमें डेंट नहीं है, एक भी डेंट नहीं है, मतलब इतना सुंदर है। इसी के लिए वर्ड एक प्रिस्टीन आता है। प्रिस्टीन का मतलब होता है अनछुआ, प्रिस्टीन का मतलब होता है अनटचेबल, अनटचेबल, है ना। उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं प्रिस्टीन, है ना। तो याद रखिएगा। केयर फ्री तो आप जानते हो, है ना। तो बाकी डेलिकेसी मतलब नाजुक होता है, डेलिकेट का नाउन फॉर्म है डेलिकेसी। आगे चलते हैं नेक्स्ट डिफरेंस। देखो एक डिफरेंस आपने ये पढ़ा था, D I double F E R E N C E, ये वाला डिफरेंस है। इसका मतलब विभिन्नता होता है, डिफरेंस का मतलब भिन्नता, अंतर जिसको आप कह सकते हो, इसका मतलब भिन्नता। और ये जो डिफरेंस होता है इसका मतलब सम्मान होता है, इसका मतलब होता है सम्मान, है ना। तो डिफरेंस मतलब क्या हो जाएगा, रिस्पेक्ट हो जाएगा। फ्लैटरी मतलब चापलूसी हो जाएगा, फ्लैटरी का मतलब क्या हो जाएगा, चापलूसी। और इसके बाद सिंपैथी का मतलब सहानुभूति, सिंपैथी का मतलब सहानुभूति, है ना। इसी को क्या बोलते हो, एम्पैथी बोलते हो। एम्पैथी और सिंपैथी दोनों सेम है। वैसे क्लीमेंसी वर्ड भी यूज कर सकते हो इसके लिए। इनडिफरेंस का मतलब उदासीनता होता है, उदासीनता का मतलब फर्क ना पड़ना, उसको बोलते हैं इनडिफरेंस। उदा अपैथी, इसी को आप बोलते हो अपैथी। एक वर्ड में इसको डिफाइन करोगे तो क्या लिख सकते हो, अपैथी। अपैथी मतलब होता है उदासीनता। क्लियर हो गया इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर डिफरेंस का रिस्पेक्ट। बाकी ये रिस्पेक्ट के बारे में ये वर्ड आपने पढ़ रखे हैं, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। रिस्पेक्ट है, रिगार्ड है, स्टीम है, रिस्पेक्ट है, रिगार्ड है, रिगार्ड है, स्टीम है, स्टीम है, ऑनर है, इन सभी का मतलब क्या होता है, सम्मान। रिस्पेक्ट, रिगार्ड, स्टीम, है ना, ऑनर, इन सभी का मतलब होता है सम्मान। चलिए आगे चलता है डॉर्मेंट। डॉर्मेंट का मतलब होता है सुस्त, ठीक है, आलसी, सुस्त, सोया हुआ। डॉर्मेंट का मतलब सोया हुआ। डॉर्मा रूट वर्ड से बना हुआ है, सोया हुआ। और कैसे इसको डिफाइन करोगे, तो डॉर्मा का मतलब स्लीप होता है, D O R M. Dorma word जहाँ पर लगाते हैं इसका मतलब स्लीप होता है, सोया हुआ, है ना। डॉर्मेंट इसी से वर्ड बना हुआ है, ठीक है। स्लीपिंग मतलब सोया हुआ, यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहले पॉज करके खुद से आंसर करिएगा, सो that आप पता कर पाओगे कितने क्वेश्चन आपसे बनते हैं कितने नहीं। हम्बल मतलब विनम्र होता है, you know very well. Humble का मतलब होता है विनम्र। क्विक मतलब जल्दी होता है, एक्टिव मतलब तेज होता है। इसी के लिए वर्ड आप क्या यूज करते हो, निम्बल। निम्बल का मतलब जो फुर्तीला है, तेज है, इसी के लिए वर्ड एजाइल यूज करते हो, है ना। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा स्लीपिंग। बाकी तो आपको पता है, जैसे हम्बल है इसी को डोसाइल कहते हो आप। डोसाइल का मतलब कैसा होता है, विनम्र होता है। डोसाइल है, हम्बल है, मॉडेस्ट है, आप मॉडेस्ट वर्ड यूज करते हो, इसका मतलब होता है हम्बल, है ना। ये सारे वर्ड क्लियर हो गए। नेक्स्ट है ड्रामेटिक। ड्रामेटिक का मीनिंग क्या होता है, ये वर्ड है ड्रामेटिक, कह रहा है अनप्रेसिडेंटेड, थ्रिलिंग या स्पेक्टिकुलर या इफेक्टिव। इफेक्टिव मतलब प्रभावी होता है, प्रभावी मतलब जिसका प्रभाव हो, जो इफेक्ट डाले वो कैसा है, इफेक्टिव। स्पेक्टिकुलर इसका मतलब दर्शनीय होता है, इसका मतलब होता है दर्शनीय, है ना, जो देखने लायक है उसको बोलते हो स्पेक्टिकुलर। स्पेक्ट का मतलब होता है लुक, इसमें स्पेक्ट से वर्ड आप बनाते हो, स्पेक्ट का मतलब होता है लुक देखने से, इसी से वर्ड स्पेक्टिकल्स बनता है, है ना। आगे चलते हैं नेक्स्ट, थ्रिलिंग मतलब आकर्षक होता है। थ्रिलिंग आकर्षक, बहुत ही आप कह सकते हो चार्मिंग, है ना। जैसे आप कहते हो मैच बहुत ज़्यादा थ्रिलिंग है। अनप्रेसिडेंटेड, अनप्रेसिडेंटेड का मतलब आप क्या कहोगे, एक सिंपल सी बात, जो चीज़ पहले कभी ना हुई हो उसी को क्या बोलते हो, unprecedented. Never happened before, never happened before.
नेवर हैपेंस बिफोर, जो चीज़ पहले कभी ना हुई हो उसको आप क्या बोलते हो, उसको आप बोलते हो अनप्रेसिडेंटेड। और ड्रामेटिक मतलब नाटकीय होता है। ड्रामेटिक का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है नाटकीय, है ना, इसका मतलब होता है नाटकीय। इसका मतलब क्या हो जाएगा, स्पेक्टेकुलर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा थर्ड। ड्रामेटिक का मतलब क्या हो जाएगा, स्पेक्टेकुलर, नाटकीय, है ना। Unprecedented that happens, that never that never happens before, जो कभी पहले नहीं हुआ। थ्रिलिंग आकर्षक, स्पेक्टेकुलर दर्शनीय, इफेक्टिव मतलब प्रभावी। डुबियस, डुबियस के बारे में बात करते हैं। डुबियस का मतलब क्या है, कह रहा है डाउटफुल है, डिस्प्यूटेबल है, डुप्लीकेट है, डेंजरस है। डेंजरस मतलब होता है खतरनाक, मीनिंग होता है खतरनाक। बाकी ये दो तीन वर्ड आपको बहुत बार बताएं, याद होगा आपका, जैसे पेरिलस आता है, जैसे हजार्डस आता है, हजार्डस आता है, जैसे आप रिस्की यूज करते हो, है ना, वैसे वर्ड डेंजरस आता है। इन सभी का मतलब खतरनाक होता है। डुप्लीकेट मतलब जाली होता है, डुप्लीकेट का मतलब जाली, इसी से डुप्लीकेशन इसका नाउन फॉर्म बन जाता है। डिस्प्यूटेबल मतलब जिस पर डिस्प्यूट क्रिएट किया जा सके, है ना, और इसका मतलब जिस पर विवाद खड़ा किया जा सके। डाउटफुल मतलब संदेहजनक होता है, डाउटफुल का मतलब होता है संदेहजनक। और इसी डुबियस का मतलब होता है कैसा, संदेहजनक, संदेहजनक, है ना, संदेहजनक। इसी को क्या बोलते हो, इसी को बोलते हो आप डाउटफुल, डुबियस डाउटफुल, याद रखिएगा डुबियस का मतलब होता है डाउटफुल, संदेह। डुप्लिसिटी, अभी आपने डुप्लीकेट पढ़ा था, यहाँ पर डुप्लिसिटी लिखा हुआ है, क्या हो जाएगा, रेपिटेशन, अलर्टनेस, डिसेप्शन या क्लेवरनेस, चालाकी। क्लेवरनेस का मतलब क्या हो गया, चालाकी। कनिंग, कनिंगनेस जिसको आप बोलते हो। अच्छा, डिसेप्शन मतलब धोखा होता है, डिसीव से ही बना है डिसेप्शन, डिसीव मतलब धोखा देना होता है, जैसे वर्ड आप यूज करते हो डिसीव, डिसीव मतलब धोखा देना, इसी को क्या बोलते हो, चीट बोलते हो, इसी को बोलते हो चीट, इसी को बोलते हो ट्रिक, इसी को बोलते हो बिट्रे, बिट्रे धोखा देना, ये सभी वर्ड आपके आते हैं। डिल्यूड धोखा देना, है ना, ये वर्ड यूज करते हो आप। तो डिसीव है, चीट है, ट्रिक है, बिट्रे है, डिल्यूड है, इनका मतलब धोखा देना। आर्टलेसनेस मतलब कलाबाजी है ही नहीं, है ना। आर्ट, आर्ट लेस, लेस का मतलब ना होना, आर्टलेस मतलब बिना कला के। और रिपीटिशन मतलब होता है पुनरावृत्ति, इसको क्या बोलते हो, पुनरावृत्ति। और डुप्लिसिटी मतलब जाली, है ना। यहाँ पर करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, डिसेप्शन, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी ध्यान रखना ये वर्ड जो है इनका मतलब धोखे से होता है, है ना। आगे चलते हैं, इटर्नल, इटर्नल का मतलब क्या होता है, इनन्यूमरेबल, इनन्यूमरेबल जिसको नंबर में मेजर ना किया जा सके, इमेजरेबल जिसको मापा ना जा सके। प्रोलॉन्ग्ड मतलब होता है लंबा, प्रोलॉन्ग्ड का मतलब होता है लंबा, है ना। परपेचुअल मतलब होता है शाश्वत, हमेशा होने वाली चीज़ परपेचुअल है। इटर्नल मतलब होता है शाश्वत, इसी को बोलते हैं एवर लास्टिंग, कभी न खत्म होने वाला, एवर लास्टिंग कभी ना खत्म होने वाला, कभी ना खत्म होने वाला।
है ना, मतलब हमेशा रहने वाला, वो इटर्नल है। जैसे हमारी जो सोल है वो कैसी है, इटर्नल है, परपेचुअल है, एवरलास्टिंग है, है ना। ये वर्ड आ जाएगा यहाँ पर, करेक्ट आंसर होगा डी। इवेंट्स करने का मतलब क्या होता है, लुक या फिर ट्राई या अप्लाई या फिर शो। शो मतलब दिखावा, दिखाना, शो का मतलब दिखाना, है ना, शो है। फ्लॉन्ट एक वर्ड ही आता है, फ्लॉन्ट, फ्लॉन्टिंग करना। तो if you, if you are flaunting, इसका मतलब you are showing something, something. Pomp and show, ये एक ईडियम आप पढ़ते हो, पॉम्प एंड शो, इसका मतलब भी दिखावा होता है। डिस्प्ले एक वर्ड आता है, डिस्प्ले मतलब दिखावा होता है। एग्जीबिट, ये आप इसी से एग्जीबिशन आप यूज करते हो, इसका मतलब भी दिखावा होता है। अप्लाई करने का मतलब अप्लाई करना, ट्राई मतलब कोशिश करना, लुक मतलब देखना, इवेंट्स मतलब होता है शो ऑफ करना, इवेंट्स का मतलब क्या होता है, इसका मतलब शो ऑफ करना। यहाँ पर करेक्ट आंसर शो आ जाएगा। और इसी को प्रीटेंस भी कह सकते हो, प्रीटेंस का मतलब भी दिखावा होता है। तो होप सो सारी बातें समझ में आ गई होंगी। चलिए अगले चलते हैं। वैगरी का मतलब क्या होता है, V A G A R Y, V A G A R Y, ये आ जाएगा, वैगरी आएगा, V A G A R Y, vagary. Vagary का मतलब क्या होता है, याददाश्त का चला जाना, है ना। जैसे एक वर्ड आप पढ़ते हो अमनेशिया, अमनेशिया, अमनेशिया का मतलब क्या होता है, loss of memory, loss of memory, याददाश्त का चला जाना। जैसे एक वर्ड ट्रॉमा आता है, ट्रॉमा, ट्रॉमा का मतलब क्या होता है, इमोशनल शॉक, इसका मतलब होता है इमोशनल शॉक, मानसिक आघात, उसको आप बोलते हो इमोशनल शॉक, ट्रॉमा। यहाँ पर आ जाएगा लैप्स ऑफ मेमोरी, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। कंपेनियनशिप साथी होता है, गैंग जानते हो, रॉबर्स का ग्रुप होता है। इम्पल्स मतलब आवेग होता है, इम्पल्स का मतलब आवेग। तो ये सारे word clear, answer clear. Coax, ये तो बहुत ज़्यादा वर्ड पूछे जाने वाला, आज वाले में तो ज़्यादातर वर्ड्स आपसे बनने चाहिए। अब देखिए जैसे प्लीज़ मतलब शांत करना होता है, सेटिस्फाई करना, प्लीज करने का मतलब सेटिस्फाई करना, संतुष्ट करना, इसी को बोलते हैं ग्रेटिफाई करना, संतुष्ट करना, हिंदी में लिखोगे संतुष्ट करना। परसुएड राजी करना, है ना। वैसे इस परसुएड का एक्चुअल मीन्स होता है किसी को कन्विंस करना या किसी की चापलूसी करना, है ना, ये आप बोलते हो। पनिश दंड देना होता है, पैसिफाई शांत करना होता है, काम डाउन करना होता है, इसी को बोलते हो काम डाउन करना, काम डाउन करना, इसी को बोलते हो मॉलिफाई, मॉलिफाई करना। और इसी को क्या बोलते हैं, एस एच बोलते हैं, mollify, S H, calm down. Tranquil एक वर्ड ये आता है, ट्रैंक्विल शांत करना, है ना, ये वर्ड आ जाएगा। कॉक्स मतलब होता है चापलूसी करना, इसी को फ्लैटर बोलते हो, क्या बोलते हो, फ्लैटर बोलते हो, कॉक्स बोलते हो, परसुएड बोलते हो, है ना। कैजोल बोलते हो, कैजोल मतलब चापलूसी करना, इनका मीनिंग होता है चापलूसी करना।
चापलूसी करना। बाकी इसके लिए वर्ड आपने पढ़ रखे हैं काफ़ी, परसुएड यहाँ करेक्ट आंसर आ जाएगा। बाकी आप जानते हो साइकोफेंट, ये वर्ड आप पढ़ते हो साइकोफेंट। साइकोफेंट का मतलब कैसा होता है? चापलूस। जैसे बूट लिकिंग करना, चापलूसी करना, ये आप जानते हो, बूट लिकिंग, चापलूसी। जैसे एक वर्ड ये भी आता है ब्लैंडेसमेंट, ब्लैंडेसमेंट का मतलब चापलूसी होता है। ये कुछ वर्ड और एड ऑन कर सकते हो, बाकी ध्यान रखिएगा। ये क्लियर हो गया, कॉक्स का करेक्ट आंसर यहाँ पर परसुएड है। आगे चलते हैं, रिनाउंड, इसको अभी ट्रिकी वोकैब वाले में मैंने आपको बताया था रिनाउंड का। नोटोरियस कुख्यात होता है, फेमस फॉर बैड वर्क, बुरे कामों के लिए फेमस है, उसको कुख्यात बोलते हैं। कुख्यात लिखा हुआ है ये, कुख्यात का मतलब बदनाम, bad for, known for bad works. अब अगर इसको लिखेंगे तो नोन फॉर बैड वर्क्स, जो बुरे कामों के लिए जाना जाता है उसको बोलते हैं रिनाउंड। ग्रेट मतलब महान, ब्रेव मतलब वीर, फेमस मतलब प्रसिद्ध। रिनाउंड का मतलब क्या होता है? जो चीज़ प्रसिद्ध है, फेमस है, ये आप बोलोगे। इसी को इमीनेंट एक वर्ड आपने पढ़ा है, इमीनेंट का मतलब फेमस होता है, इमीनेंट, यहाँ पर फेमस आ जाएगा correct answer, option number D. Renowned का क्या बन जाएगा? फेमस, है ना। ब्लेज, ब्लेज का मतलब यहाँ पर आपको बताना है, रेज आ जाएगा या फिर रस आ जाएगा, फायर या फिर मार्क। रेज मतलब गुस्सा होता है, एंगर, एंगर जिसको रैथ बोलते हो, रैथ का मतलब गुस्सा होता है, ये भी आपको ट्रिक से याद कराया था, है ना। तो रेज, और जबकि एक और रेज होता है आर ए जे डी, ये क्या होता है? रेज, रेज का मतलब होता है नष्ट करना, डिस्ट्रॉय करना, डिस्ट्रॉय करना, है ना। और इसी रेज से ही वो एक वर्ड ये बन जाता है इन रेज, गुस्सा दिलाना। और रस मतलब भीड़, फायर मतलब आग, मार्क मतलब चिन्ह, और ब्लेज मतलब होता है, आप कह सकते हो ब्लेज का मतलब एक तरीके से फ्लेम, ज्वाला जिसको कहते हो आप, है ना। यहाँ पर क्या हो जाएगा? फायर। बाकी फायर के लिए वर्ड आपने पायर पढ़ा है, पी वाई आर ज़्यादातर रूट लगाते हैं, इसका मतलब फायर होता है। इसी से पायर बन जाता है, पायर मतलब चिता होता है, इसी से पायरोटेक्निक्स बन जाता है, पटाखे बनाने की कला। एम्पल, अगले वाले पे चलते हैं। एम्पल, एम्पल का मतलब होता है पर्याप्त। एप्पल की संख्या कैसी है? एम्पल है, मीगर है, क्वांटिटिव है या सफिशिएंट है, टेस्टी है। टेस्टी मतलब डिलीशियस है, इसका मतलब क्या कहोगे? डिलीशियस, समचुअस, डिलीशियस, है ना, डिलीशियस। या फिर सेवरी एक वर्ड यूज करता है, सेवरी, स्वादिष्ट, है ना। सफिशिएंट मतलब पर्याप्त होता है, इसी को बोलते हो प्लेंटीफुल, प्लेंटीफुल, या फिर क्या बोलते हो? बॉन्टीफुल बोलते हो, प्लेंटीफुल या फिर बॉन्टीफुल मतलब क्या होता है? पर्याप्त होता है। क्वांटिटिव मतलब परिणाम को डिफाइन करता है, और मीगर मतलब कमी होता है, मीगर का मतलब कमी होता है। एम्पल मतलब पर्याप्त होता है, एम्पल का मतलब पर्याप्त होता है। करेक्ट आंसर सफिशिएंट हो जाएगा, एम्पल मतलब सफिशिएंट। आगे ट्रांसपेरेंट का मतलब क्या होता है? ये तो बहुत इजी है, ट्रांसल्यूसेंट है, ओपेक है, क्लियर है, शार्प। शार्प का मतलब तेज होता है, शार्प का मतलब तेज होता है। एक्यूट इसी को बोलते हो, क्यूट लोग कैसे होते हैं? बहुत शार्प होते हैं, याद किया था। क्लियर मतलब स्पष्ट, इसी को लूसिड बोलते हो, लूसिड बोलते हो, इसी को अपारेंट बोलते हो, अपारेंट बोलते हो, इसी को एविडेंट बोलते हो, एविडेंट, क्लियर। इसी को आप क्या बोलते हो, डिस्टिंक्ट, एक वर्ड ही आता है डिस्टिंक्ट, स्पष्ट। ओपेक मतलब अपारदर्शी होता है, अपारदर्शी। और ट्रांसलूसेंट मतलब होता है अल्पारदर्शक, अल्पारदर्शक ये आप कहते हो। ट्रांसपेरेंट मतलब पारदर्शक होता है, पारदर्शक, है ना। और ये ट्रांसपेरेंट का अपोजिट, ट्रांसपेरेंट का syno क्या हो जाएगा, क्लियर, जो चीज़ क्लियर है। 16 क्लियर। 17 फ्रूटलेस, फ्रूटलेस का मतलब बेकार होता है, जिसका कोई रिजल्ट ना मिले। फ्रूटलेस मतलब बेकार, यूजलेस, जो किसी काम का नहीं है। इसी को फ्यूटाइल बोलते हो, एक वर्ड आपने ये पढ़ा है फ्यूटाइल, है ना। सक्सेसफुल, बैरन, यूजलेस, इनसफिशिएंट, अपर्याप्त। इनसफिशिएंट का मीनिंग अपर्याप्त, सफिशिएंट में आईएन लग गया। यूजलेस मतलब बेकार होता है, बेकार। बैरन मतलब बंजर होता है, बंजर। और सक्सेसफुल मतलब सफल होता है। यहाँ पर क्या कह रहा है, फ्रूटलेस मतलब बेकार, यूजलेस आ जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। बैरन को याद कर सकते हो बिना रैन के, ठीक है। जैसे कोई लैंड है वो प्रोडक्टिव नहीं है, है ना, तो उसको बोलोगे बैरन है। बैरन का मतलब बंजर है। जैसे इसी को आप बोलते हो फेकंड, अनउपजाऊ, या फिर इसी को बोलते हो स्टेराइल, बंजर। स्टेराइल का मतलब होता है बंजर, है ना। फेकंड है, स्टेराइल है, अनप्रोडक्टिव कह सकते हो, अनप्रोडक्टिव लैंड है, अनप्रोडक्टिव है, है ना। या फिर अनफ्रूटफुल है, या आप बना सकते हो अनफ्रूटफुल, अनफ्रूटफुल, ये वाली बात। तो फेकंड है, स्टेराइल है, अनप्रोडक्टिव है, अनफ्रूटफुल है। क्लियर हो गई बात? तो ये वाली बात ध्यान रखिएगा। आगे चलता है, कैम्यूफ्लैग के बारे में बात करते हैं। कैम्यूफ्लैग का मीनिंग क्या होता है? Hide, reveal, disguise, pretence. Pretence मतलब मैंने कहा था दिखावा। वैसे प्रीटेंस के दो मीनिंग होते हैं। देखो प्रीटेंड वर्ड जो होता है इसके दो मीनिंग होता है। प्रीटेंड का मतलब एक तो दिखावा होता है, दिखावा, एक होता है बहाना बनाना। दोनों मीनिंग होते हैं, बहाना बनाना, ये दोनों मीनिंग होता है। प्रीटेंड मतलब एक्सक्यूज आप कहते हो, एक्सक्यूज। वैसे इसके लिए एक वर्ड और आता है फीन। फीन मतलब F E I G N, बहाना बनाना। डिस्गाइज मतलब वेश छुपाना, वेश बदलना, इसको बोलते हो डिस्गाइज, वेश बदलना। अच्छा, रिवील मतलब उजागर करना होता है, उजागर करना, एक्सपोज करना जिसको बोलते हो आप। स्पिल द बीन्स जैसे एक ईडियम आपने पढ़ा है, let the cat out of the bag. और कैम्यूफ्लैग मतलब होता है हाइड करना, छिपाना जिसको कहते हो आप। कैम्यूफ्लैग मतलब हाइड, ये करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं, बेनेवोलेंस। बेनेवोलेंस का मतलब क्या होता है? Ill will, morbidity, kindness, vision. देखो विजन मतलब दृश्य हो गया, विजन का मतलब दृश्य, काइंडनेस दयालुता, क्या बोलोगे दयालुता, इसी को बोलते हैं टेंडरनेस, टेंडरनेस दयालुता, टेंडरनेस है ना। इसी को क्लीमेंसी बोलते हो, क्लीमेंसी का मतलब भी दया होता है। मॉर्बिडिटी मतलब होता है रोग से ग्रसित होना।
आप कह सकते हो कि कोई व्यक्ति जो बीमार है, इल है, है ना। मॉर्बिडिटी इसका मतलब रोग से ग्रसित। इल विल का मतलब बुराई होता है। मलाइस जैसे एक वर्ड आपने पढ़ा है, मलाइस का मतलब इल विल होता है। बेनेवोलेंस का मतलब गुड विल होता है, इसका मतलब गुड विल। इसी को क्या बोलते हो? इसी को बोलते हो काइंडनेस। फिलेंथ्रोपी इसी को कह सकते हो आप, फिलेंथ्रोपी है ना, ये कह सकते हो आप। तो क्लियर हो गई बात। और एक और क्वेश्चन है आपका, बेलफुल आपको syno बताना है। कह रहा हार्मफुल होगा, डाउटफुल होगा, यूजफुल, हेल्पफुल, सहायक, यूजफुल उपयोगी, डाउटफुल संदेह से भरा हुआ, हार्मफुल का मतलब होता है हानिकारक, हानिकारक। इसके बहुत सारे वर्ड आप पढ़ते हो। हार्मफुल है, जैसे आप पढ़ते हो इंजूरियस है, इंजूरियस मतलब हानिकारक होता है। जैसे पर्निशियस एक वर्ड आता है, पर्निशियस का मतलब हानिकारक होता है, पर्निशियस। इंजूरियस है, पर्निशियस है। डेट्रीमेंटल एक वर्ड यूज करते हो, डेट्रीमेंटल का मतलब हानिकारक होता है, डेट्रीमेंटल है ना। और इसी को बोलते हो बेलफुल, बेनफुल, बेलफुल और बेनफुल है ना, ये वर्ड आप यूज करते हो। इनका मतलब हानिकारक, यूजुअली इनके साथ जो प्रपोजिशन लगता है वो टू लगता है। <coughs> तो बेलफुल का मतलब क्या हो जाएगा, हानिकारक, हानिकारक है ना। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका हार्मफुल। तो ये तो थे आपके टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस। होप सो आपने अच्छे से अटेंड किए होंगे, समझ आए होंगे, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा और कल फिर से सेशन मिलेगा आपको जो ट्रिक पर बेस्ड होगा। यहाँ पर हम लोग कुछ वर्ड्स और डिस्कस करेंगे विथ ट्रिक के साथ, है ना। तो thank you so much for attending this valuable session. Thank you, जय हिंद।